Daily current news में अभी की खबर है शिल्प समागम 2022। हाल ही में केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री ने नई दिल्ली में शिल्प समागम 2022 का उद्घाटन किया। इसका आयोजन 1 से 15 नवंबर 2022 तक किया जाएगा। यह एक 15 दिवसीय विपणन प्रदर्शनी है, जिसमें 19 विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के उत्पाद दिल्ली के आईएनए सेंटर स्थित Dilli Haat में बिक्री के लिए प्रदर्शित किए जाएंगे। आर्थिक गतिविधियों को बाजार में प्रतिस्पर्धा योग्य बनाने के लिए लक्षित समूहों के कौशल उन्नयन पर जोर दिया जा रहा है। शिल्प समागम 2022 में शीर्ष निगमों के लाभार्थियों को अपने हस्तशिल्प उत्पादों को प्रदर्शित करने और बेचने के लिए आमंत्रित किया गया है। इस साल उन्हें 108 स्टॉल आवंटित किए गए हैं। स्टॉल में प्रदर्शित उत्पादों में शामिल है धातु शिल्प उत्पाद, लकड़ी के शिल्प उत्पाद, बेंत और बांस की वस्तुएं, सिरेमिक उत्पाद, हथकरघा और वस्त्र, लकड़ी के बर्तन, आभूषण, चमड़े के उत्पाद आदि। ये उत्पाद देश की समृद्ध विरासत और सांस्कृतिक विविधता को प्रदर्शित करते हैं। चलिए जान लेते हैं शिल्प समागम की पृष्ठभूमि के बारे में। सार्वजनिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय 2001 से Dilli Haat में प्रदर्शनी आयोजित करके एक Marketing Platform प्रदान कर रहा है। सफाई कर्मचारियों, अनुसूचित जाति और पिछड़े वर्ग के लाभार्थियों के लिए प्रदर्शनी के दौरान उनके उत्पादों को प्रदर्शित करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला यानी आईआईटीएफ और सूरज कुंड शिल्प मेला आयोजित किया जाता है। लक्षित समूहों को सशक्त बनाने और उन्हें समर्थन देने के उद्देश्य से ये प्रदर्शनी लगाई जाती है, जिसमें उनके उत्पादों को प्रदर्शित करने और बेचने के लिए फ्री में स्टॉल प्रदान किए जाते हैं।